भाई वो देखिए वो क्या है उस पार हला दोस्तों तो कैसे हैं आप सब तो आज मैं पहुंच चुका हूँ गंगा के उस पार और बालू पर बन रही है एक बहुत ही सुन्दर टेंट सिटी तो देखते हैं यह क्या है और आगे चलते हैं चारो तरफ बालू ही बालू है दोस्तों यह गाइस प्रोजेक्ट के बड़े-बड़े बैनर लगे हुए यहाँ पर देखने में तो बिल्कुल रिजॉर्ट सा लग रहा है तो दोस्तों यह है बालू पर बन रहा है पूरा इसका भीस पहरे बना जाए रहा है तो हुझा जो राजाविया चलेंगे उट की सावारी करने पहली बार करने जा रहा है देखते हैं कैसा इनका रीव समधाता है तो गाइस यह देखिए हमारे दोस्त लोग राजाविया और मनोज सावारी कर रहा है उट की मुझे नहीं करनी है दोस्तों सो रुपे लगे हैं दो लोग बैठे हुए हैं और यह देखिए लोहे के मोटे मोटे पिलर बालू पर रखे हुए हैं और इसी पर टिकाया जाएगा टेंट को सामने टेंट बना हुआ है आगे जाने नहीं दे रहा है बनभाबोपण सीटी नहीं गणाने और दीनों में चालू हो जाएगी जीसे यहां पर होटेल का रूप दिया जाएगा जिसकी और इसा किराया बता रहे हैं कि 500-56 तक भी हो सकता है वो तो आने के बाद मालूम चलेगा और जो विदेशी है यहां पर ज्यादा तर आएंगे मकर संक्रांती आने वाली है भाई मैं तो सोच रहा हूं कि बाढ़ आएगा तो क्या होगा वैसे घबडाईये मत अभी बाढ़ नहीं आएगा अभी बाढ़ आने में टाइम है और बाढ़ आएगे तो यह लोग हटा देंगे तुरंद कि वक्त को कितना भी पकड़ के रखिए वह हाथों से फिसलता रहता है और एक दिन खत्म हो जाता है तो गाज देखिए अभी पूरा बनी रहा है और जब बन जायागा तो फिर हम लोग आएंगे और पढ़ियां से वीडियो बनाया जाएगा किम तुर भाई जाया घुछेंधन को कि देखिए भे एकंदा भाई तुर भाई भाई कि यह देखे कितना बड़ा बन रहा है कि दूम अंदर तक बन रहा दोस्तों बहुत अंदर तक है और बहुत जादे अरिया में है और यहां पर बंद कि यह भी जाने नहीं दे रहे हैं यह तो अंदर चल के दिखा जाता है तो गाज देखे आपने कैसे उस पार बन रही है बालों के उपर एक बड़ी सी टेंट सिटी यहां पर हजारों सा धालू आएंगे विदेशी आएंगे और जब बन जाएगा तो लोग आएंगे और अभी हम लोग देख चुके हैं तो अब हम लोग चलते हैं घर नाव से जा रहे हैं उस पार सब्लोग बठा हुआ है कि अ यह कि कि दुए हो ताब तो खरेंद तो पिद्धा तो तटर तरहकर रहा तो यह कि जlaw अधान भी कान नम्तगा नम्तगान तो कि अंगां बूल्ट कर दो कर दो